हेलो बॉस, इस वीडियो में आप सीखने वाले हो MS Word के पूरे 50 shortcut, जिसको सीखने के बाद आपका जो है स्पीड काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज कर जाएगा और आप अपना वर्क एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा बढ़ा सकते हो और साथ ही आप अपना काम को बड़े ही स्मूथली से कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं हूं मिलन और Computer Zee9 में आपका स्वागत है। पहला shortcut key जो है काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल हो सकता है। हो सकता है आपको ये shortcut key पता भी ना हो। कंट्रोल के साथ F3, जिससे आप कट स्पाइक कर सकते हो कंटेंट को। तो आपको सिंपली क्या करना है, जो भी कंटेंट को आपको कट करना हो कुछ इस तरीके से सिलेक्ट कर लेना है, कंट्रोल के साथ F3 press करना है। ये आपका कट हो गया पहला लाइन। और इसी तरीके से सर अगर आपको ये वाला लाइन को करना हो तो सिलेक्ट कर लो और यहाँ से कंट्रोल के साथ F3 press करो। याद रखना है हमने अभी दो लाइन को जो है कट किया है। ओके, नेक्स्ट तीसरा लाइन हम यहाँ पे जो है लास्ट लाइन को इस तरीके से सिलेक्ट करते हैं और कंट्रोल के साथ F3 press करते हैं। तो आपको ध्यान होगा हमने यहाँ पे तीन लाइन को जो है कट किया है कंट्रोल प्लस F3 का यूज़ करके। नेक्स्ट जो है सर हम यहाँ पे दूसरा shortcut key का यूज़ करके यहाँ पे पेस्ट करेंगे, जो कि है कंट्रोल शिफ्ट और F3। जैसे ही प्रेस किए सर आप यहाँ पे देख पा रहे हो हमने जो तीन लाइन को जो है बारी बारी से कट किया था वो आपका यहाँ पे पेस्ट हो रहा है। नेक्स्ट जो है सर अगर आपको सर बुलेट्स को अप्लाई करना हो तो आप कुछ इस तरीके से सेलेक्ट कर लें और यहाँ से आपको प्रेस करना है कंट्रोल शिफ्ट और एल। जैसे ही आप प्रेस करोगे ये आप देख पा रहे हो इसमें आपका ये बुलेट्स अप्लाई हो चुका है। नेक्स्ट shortcut key को समझने के लिए पहले मैं यहाँ से ऑल सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब यहाँ से सर अगर आपको इस पैराग्राफ के बीच में आपको सिंगल लाइन स्पेस लेना हो तो कंट्रोल के साथ वन प्रेस कर लो। अगर डबल लाइन स्पेस लेना हो तो कंट्रोल के साथ टू प्रेस कर लो। अगर सर आपको 1.5 स्पेस लेना हो तो आप कंट्रोल के साथ फाइव प्रेस कर लो, तो ये आपका 1.5 सेट हो चुका है। नेक्स्ट अगर आपको सर यहाँ पे जो आप देख पा रहे हो ये आपका रिबन आपका शो हो रहा है। अगर सर आप इस रिबन को हाइड करना चाहते हो तो कंट्रोल के साथ F1 press करना है। वापस लाने के लिए फिर से आपको कंट्रोल के साथ F1 ही प्रेस करना है, तो ये आपका रिबन आ जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट shortcut key जिसका यूज़ करके आप घंटों का काम जो है बस सेकेंडों में कर सकते हो। इसके लिए आपको डेटा को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद अगर सर आपको सेम डेटा को कैपिटल करना हो, स्मॉल करना हो या फिर सेंटेंस केस करना हो, आपको जो है शिफ्ट के साथ F3 press करना है। तो आप यहाँ पे देख पा रहे हो ये आपका अपर केस हो चुका है। वहीं फिर से प्रेस करने के बाद ये आपका लोअर केस हो चुका है। फिर से शिफ्ट के साथ F3 press करने से ये आप देख पा रहे हो ये आपका सेंटेंस केस हो गया है। I hope कि आपको ये समझ आ गया होगा। नेक्स्ट shortcut key, अगर सर आपको अपने डेटा में जो है करंट डेट को इंसर्ट करना हो तो आपको अल्ट शिफ्ट के साथ आपको डी प्रेस करना है, तो ये आपका करंट डेट इंसर्ट हो जाएगा। नेक्स्ट अगर सर आपको करंट टाइम को इंसर्ट करना हो तो आपको कंट्रोल शिफ्ट के साथ टी प्रेस करना है, ये आपका करंट टाइम इंसर्ट हो गया है।
आगे बढ़ने से पहले जो है सर आप ये दो shortcut की को जान लो। एक तो है आपका अल्ट, दूसरा है आपका F10, दोनों से आपका सेम काम होगा। यहाँ से जैसे ही आप प्रेस करोगे तो आप देखोगे आपके सारे टैब के जो है एक एक लेटर आपको नज़र आ रहे हैं। जैसे कि अगर आपको होम में जाना हो तो आपको सिंपली एच प्रेस करना है, इंसर्ट में जाना हो तो एन प्रेस करना है, और अगर आपको वर्ड आर्ट को ओपन करना हो तो डब्ल्यू प्रेस करना है। तो ये आपके सामने वर्ड आर्ट आ चुका है। आप इस तरीके से की का कम्बिनेशन बैठा के आप shortcut की को यूज़ कर सकते हो। ओके, अगर सर आप साइंस का पेपर को तैयार करना चाहते हो या फिर आप साइंस का टीचर हो तो आपको जो है साइंस का फॉर्मूला का यूज़ करना पड़ेगा। तो इसके लिए सर आप जो है कंट्रोल का इक्वल टू यूज़ करके सब स्क्रिप्ट लगा सकते हो। जैसे हमें यहाँ से वाटर का फॉर्मूला टाइप करना हो एच टू ओ, तो अगर सर हम एच टू और ओ इस तरीके से प्रेस करते हैं तो ये हमारा रॉन्ग हो जाएगा। इसका सही प्रोसेस ये है कि आपको सिंपली पहले एच प्रेस करना है, कंट्रोल के साथ आपको इक्वल टू प्रेस करना है और यहाँ से आपको टू लेना है। ओके, फिर से सर आपको कंट्रोल के साथ इक्वल टू प्रेस करके इसे अंडू कर लेना है और इसके बाद यहाँ से आपको ओ प्रेस करना है। एक्चुअल में आपका एच टू ओ जो कि वाटर का होता है फॉर्मूला, आपको इस तरीके से इंसर्ट करना है। Got it. Next shortcut key, अगर सर आप एक मैथ का पेपर को तैयार कर रहे हो या फिर आप एक मैथ के टीचर हो तो आपके लिए ये ऑप्शन काफ़ी यूजफुल रहने वाला है। अगर सर आपको यहाँ पे A square plus B square लिखना हो तो आप इस तरीके से लिखोगे, जो कि आपका गलत है। आपका सही प्रोसेस ये है कि आपको सिंपली पहले ए प्रेस करना है, इसके बाद आपको जो है कंट्रोल शिफ्ट के साथ आपको इक्वल टू प्रेस करना है। इसके बाद सर आप यहाँ से टू प्रेस कर लो तो ये आपका ए का पावर लग चुका है, यानी स्क्वायर हो चुका है। नेक्स्ट shortcut की जो है सर, अगर आपको जो है इंटायर वर्ड को स्टार्टिंग से डिलीट करना हो तो आपको कंट्रोल के साथ डिलीट प्रेस करना है, तो ये आपका स्टार्टिंग से डिलीट होगा। आप जैसा कि देख पा रहे हो अभी यहाँ पे अप्लाई है, हम यहाँ से कंट्रोल के साथ डिलीट प्रेस कर, ये आपका डिलीट होते जा रहा है। Got it. Next shortcut key, अगर सर आपको वर्ड का बैक से डिलीट करना हो तो आप कंट्रोल के साथ बैक स्पेस की का यूज़ करना है, तो आप यहाँ पे देख पा रहे हो ये आपका बैक से वर्ड डिलीट होते जा रहा है। कई बार क्या होता है सर कि हम जो काम कर रहे होते हैं और हमें एग्जैक्ट जहाँ पे हमने लास्ट एडिट किया है हमें वहाँ पे पहुँचना होता है। इसके लिए सर आप शिफ्ट के साथ F5 को प्रेस कर लो तो ये आपका डायरेक्ट लेके आ जाएगा आप जहाँ पे लास्ट में छोड़े थे। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो हमने यहाँ पे ग्राफिक्स के बाद जो है यहाँ पे अपना लास्ट एडिट किया है, तो ये आपको यहाँ पे शो हो पा रहे हैं। नेक्स्ट जो है काफ़ी कॉमन shortcut की है, अगर सर आपको पेज में सबसे ऊपर जाना हो तो आपको पेज अप प्रेस करना है, अगर डाउन आना हो तो पेज डाउन प्रेस करना है, और अगर आपको स्टार्टिंग में जाना हो तो आपको होम प्रेस कर लेना है। अगर सर आपको इस लाइन के लास्ट में जाना हो तो आपको एंड प्रेस करना है, तो इससे आप स्टार्टिंग पॉइंट पे आ जाओगे। ओके, नेक्स्ट shortcut की जो है काफ़ी ज़्यादा काम का है। अगर सर आपको फॉन्ट का साइज को इंक्रीज और डिक्रीज करना हो तो इसके लिए सर आपको पहले सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको कंट्रोल शिफ्ट और फॉन्ट का साइज इंक्रीज करेगा, जैसा कि आप देख पा रहे हो। वहीं अगर आप कंट्रोल शिफ्ट और लेस देन का यूज़ करते हो तो आपका साइज जो है डिक्रीज करेगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो।
नेक्स्ट shortcut key जो है काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल हो सकता है अगर आप इसका सही यूज़ करते हो तो। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, यहाँ पे ऑनलाइन लिखा हुआ है, जिसमें से मैं यहाँ से एक स्पेलिंग यानी एक लेटर को रिमूव करता हूँ और ये हमारा स्पेलिंग ऑनलाइन का गलत हो चुका है। अभी हमें सर इसे सही करना है। सही करने के लिए सर आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है एफ सेवन, जिससे आप स्पेलिंग चेक कर सकते हो। तो आप यहाँ पे राइट साइड में देख पा रहे हो, यहाँ पे आपके सामने बेस्ट ऑप्शन आ चुके हैं, इसमें से आप देख सकते हो। यहाँ से आप इस पर क्लिक करके और यहाँ से आप चेंज भी क्लिक कर सकते हो। तो ये आप देख पा रहे हो, ये आपका चेंज हो चुका है। आपको आना है यहाँ से इंसर्ट में और कुछ शेप को बना लेना है। इस तरीके से सर यहाँ पे मैं एक शेप को बना लिया हूँ। यहाँ से सर मैं प्रेस करूँगा कंट्रोल के साथ डी, तो आप यहाँ पे देख पा रहे हो ये आपका डुप्लीकेट बनते जा रहा है। ओके, बिना किसी शेप को सेलेक्ट किए कंट्रोल डी प्रेस करोगे तो आप देखो ये आपका फॉन्ट एरिया ओपन हो चुका है।
MS Word में रेडीमेड पैराग्राफ लेने के लिए आपको शॉर्ट में टाइप करना होता है equal to R A N D open bracket close bracket और यहाँ से एंटर प्रेस करें। तो जैसा कि स्क्रीन पे आप देख पा रहे हो पैराग्राफ आ चुका है। इसका यूज़ करके हम अभी समझने वाले हैं ए से लेके जेड तक के सारे shortcut key. लेकिन ये सारे shortcut को शुरू करने से पहले ए से लेके जेड तक के shortcut के अलावा भी एक दो shortcut को देखते हैं। एक तो आपने देख लिया किस तरीके से पैराग्राफ को लाया जाता है, दूसरा हम लोग देखते हैं पेज ब्रेक। ये पैराग्राफ के बाद आपका यहाँ पे कर्सर है, ठीक है। आप चाह रहे हो पेज ब्रेक करना, यानी आपका फर्स्ट पैराग्राफ इस पेज में रहे, बाकी सारा ये ब्रेक होके दूसरे पेज में चले जाए। उसके लिए आपको सर प्रेस करना है अपने कीबोर्ड में कंट्रोल के साथ एंटर। आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो ये आपका एक पैराग्राफ इधर है, बाकी का सारा पैराग्राफ पेज में आ चुका है। तो इसको हमने कैसे किए, कंट्रोल के साथ आपको एंटर प्रेस करना, यानी ये आपका पेज ब्रेक हो जाएगा, ठीक है। एक और देख लेते हैं सर, जैसे आप देख पा रहे हो ये हमारा फर्स्ट लाइन है यहाँ से यहाँ तक का, ठीक है। इस लाइन को अगर हमें ब्रेक करना है तो इसके लिए आपको प्रेस करना है शिफ्ट के साथ एंटर। शिफ्ट के साथ जैसे ही सर आप एंटर प्रेस करोगे आप देख पा रहे हो ये आपका लाइन ब्रेक हो चुका है। तीन जो इंपॉर्टेंट shortcut key को समझ लिया है। अब हम लोग आ जाते हैं ए से लेके जेड तक के shortcut key पे। सबसे पहले है क्या, कंट्रोल के साथ ए। कंट्रोल के साथ जैसे ही आप ए प्रेस करोगे तो क्या होने वाला है, ऑल सेलेक्ट। प्रेस करके देख लेते हैं कंट्रोल ए, तो आप देख पा रहे हो सर ये आपका पूरा यानी ऑल सेलेक्ट हो चुका है। नेक्स्ट है हमारा control plus B. Control plus B हो जाएगा बोल्ड टेक्स्ट। किसी भी टेक्स्ट को अगर आपको बोल्ड करना हो, सबसे टॉप वाले लाइन को बोल्ड में करना है तो यहाँ से क्या करना है, कंट्रोल के साथ बी प्रेस करना है। जैसे ही प्रेस करोगे सर आप देख पा रहे हो ये आपका बोल्ड हो रहा है, ठीक है। Control plus C copy text, यानी आपको कोई भी टेक्स्ट को कॉपी करना हो, अगर आप एक कंप्यूटर यूजर हो तो आपको अच्छे से पता होगा कि कॉपी और पेस्ट का सबसे ज़्यादा यूज होने वाला shortcut key होता है। कॉपी करने के लिए सबसे पहले आपको सिलेक्ट करना होगा। जैसे मैं यहाँ पे इस पार्ट को, जो हमारा बोल्ड वाला पार्ट है, इसको सिलेक्ट करते हैं और यहाँ से आपको कॉपी करने के लिए प्रेस करना होगा कंट्रोल प्लस सी।
कंट्रोल वी, कंट्रोल वी आप यहाँ पे जैसे देख पा रहे हो, कंट्रोल वी पेस्ट। आपने कॉपी जो किया है उसको क्या करना है, देखने के लिए आपको क्या करना होगा, कंट्रोल के साथ we press करना होगा। तो जैसा कि सर आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो, कॉपी किया हुआ हमारा मटेरियल पेस्ट हमने किया तो हमारे सामने आ चुका है। तो सर नेक्स्ट shortcut key को देख लेते हैं जो कि है control plus D. Control plus D हो जाता है आपका ओपन फॉन्ट फॉर्मेटिंग विंडो। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो ओपन फॉन्ट फॉर्मेटिंग विंडो। तो यहाँ से पैराग्राफ को सिलेक्ट करते हैं। सिलेक्ट करने के बाद प्रेस कर लेते हैं shortcut key कंट्रोल के साथ डी। तो कंट्रोल प्लस डी प्रेस करने के बाद आपके सामने फॉन्ट का विंडो आ चुका है। इस विंडो में आप font, font style, size change कर सकते हो। यहाँ से मैं फॉन्ट का साइज को थोड़ा चेंज करता हूँ। पहले कितना है, 11 में है, अभी मैं इसको कर लेता हूँ 20 में। उसके बाद यहाँ से आप फॉन्ट का कलर भी चेंज कर सकते हो। यहाँ से आके इस फॉन्ट को मैं ले लेता हूँ रेड कलर में और यहाँ से ओके करता हूँ। जैसा कि आप यहाँ पे प्रीव्यू देख पा रहे हो, यहाँ से सिंपली ओके करते हैं और देख पा रहे हो चेंज हो चुका है। तो आप shortcut कंट्रोल प्लस डी का यूज़ करके इस तरीके का चेंज कर सकते हो। तो सर बढ़ते हैं नेक्स्ट, देखते हैं control plus E. Control plus E है आपका सेंटर टेक्स्ट। टेक्स्ट को अगर आपको सेंटर करना हो तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। जैसे आपके सामने ये थीम्स है, थीम्स को अगर आपको सेंटर में करना हो तो आपको सिंपली अपने कीबोर्ड पे प्रेस कर लेना है कंट्रोल के साथ ई। तो आप इसको देख पा रहे हो ये आपका सेंटर पे आ चुका है। नेक्स्ट है सर आपका कंट्रोल प्लस एफ यानी फाइंड करना। अगर आपको यहाँ से कुछ भी फाइंड करना हो तो आपको यहाँ से प्रेस करना होगा कंट्रोल प्लस एफ। जैसे ही आप प्रेस करोगे तो यहाँ से आप फाइंड कर सकते हो। मुझे यहाँ से फाइंड करना है, क्या फाइंड करना है, यहाँ से मुझे फाइंड करना है न्यू, ठीक है, एन ई डब्ल्यू। जहाँ पे भी न्यू रहेगा तो आप यहाँ पे देख पा रहे हो। अगर आप ध्यान से देखोगे जहाँ पे भी इस पेज पे न्यू लिखा हुआ है ये आपको हाईलाइट करके शो हो रहा है, आप अच्छे से देख पा रहे हो, ठीक है। कंट्रोल एफ से आप किसी भी टेक्स्ट को फाइंड कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट है आपका कंट्रोल प्लस जी यानी go to, go to to specific page. अगर आपको पेज में जाना होगा, सबसे पहले यहाँ पे इसको कट कर देते हैं। अभी जो है हमारे सामने ये पेज टू खुला हुआ, अगर पेज वन में जाना हो तो आप क्या कर लें, यहाँ से कंट्रोल के साथ जी प्रेस कर लें और ठीक है, पेज वन में जाना हो तो यहाँ से आप बस आपको वन प्रेस करना है और यहाँ से गो टू करना है, तो आप पेज वन पे आ चुके हो, ठीक है। फिर से अगर पेज टू पे आना है, यहाँ से टू प्रेस करो और गो टू पेज टू पे आ चुके हो। इस तरीके से सर जब भी आपका कुछ ज़्यादा पेज रहेगा, हंड्रेड, टू हंड्रेड, थाउजेंड जितना भी पेज रहेगा तो उस पर आप इस तरीके से जा सकते हो, जिस भी पेज पे जाना है एक बारी में जा सकते हो। अब बढ़ते हैं आगे और कंट्रोल प्लस एच यानी रिप्लेस टेक्स्ट। किसी भी टेक्स्ट को अगर रिप्लेस करना हो तो आप कर सकते हैं। जैसे मैं कंट्रोल के साथ एच प्रेस करूंगा तो यहाँ पे आपको एक विंडो शो होगा जिसमें आपको यहाँ पे रिप्लेस, जैसे रिप्लेस करने के लिए सबसे पहले आपको सर्च करना होगा। अभी थोड़ा देर पहले हमने जो न्यू को सर्च किया था वही न्यू को रिप्लेस करके यहाँ पे हमें क्या कर देंगे, न्यू के जगह कर देंगे, क्या चेंज करके यहाँ पे ओल्ड कर देते हैं, यानी नया का उल्टा पुराना कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ से सबसे पहले न्यू को फाइंड करना होगा, तो न्यू आपका फाइंड हो चुका है। अब इसको रिप्लेस विद, न्यू को किस चीज़ से रिप्लेस करना चाह रहे हो, तो न्यू को मैं ओल्ड बनाना चाह रहा हूँ। चलो पूरा अपोजिट कर देता हूँ और यहाँ से रिप्लेस और रिप्लेस ऑल। यहाँ पे एक चीज़ का ध्यान देना है, रिप्लेस यानी आपका सिंगल रिप्लेस होगा और रिप्लेस ऑल मतलब आपका इस पेज में जहाँ पे भी न्यू लिखा होगा ये सभी जगह को रिप्लेस करेगा। तो सभी जगह को रिप्लेस कर लेते हैं, यहाँ से क्लिक करते हैं रिप्लेस ऑल। आपको यहाँ पे रिजल्ट शो हो रहा है, all done we made five replacements. तो विंडो में शो हो रहा है क्या, ये आपका टोटल फाइव रिप्लेसमेंट किया है। यहाँ से ओके करते हैं और यहाँ से आप देख लो जहाँ जहाँ आपका न्यू लिखा हुआ था वहाँ आपका ओल्ड हो चुका है, जैसा कि आप ऑब्जर्व कर रहे हो। तो नेक्स्ट है हमारे सामने कंट्रोल आई यानी इटैलिक। किसी भी वर्ड या पैराग्राफ को सिलेक्ट करते हैं, उसके बाद इटैलिक को अप्लाई करते हैं। जैसे यहाँ पे हमारे सामने ये रेड में जो लिखा हुआ इसको ही सिलेक्ट करते हैं और यहाँ से प्रेस कर लेते हैं कंट्रोल आई यानी इटैलिक हो चुका है, ये आपका हल्का सा तिरछा हो चुका है, ठीक है। कंट्रोल जे यानी जस्टिफाई टेक्स्ट। सबसे पहले इस सारे टेक्स्ट को सिलेक्ट कर लेते हैं। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से इटैलिक को रिमूव कर देते हैं, ये इटैलिक रिमूव हो चुका है, ठीक है। रिमूव होने के बाद अगर आप यहाँ ध्यान से देखोगे सर तो सारे टेक्स्ट का लेफ्ट साइड का जो है सारा पार्ट बराबर में है और वहीं राइट साइड में अगर आप देखोगे ये आपका बराबर में नहीं है। तो जस्टिफाई क्या काम करता है वो आपको यहाँ से समझना है। इसको इस तरीके से सिलेक्ट करते हैं। सेलेक्ट करने के बाद आपको प्रेस कर लेना है सर कंट्रोल के साथ जे। कंट्रोल के साथ जैसे ही जे प्रेस करोगे तो सर आप यहाँ पे देख पा रहे हो जिस तरीके से आपका लेफ्ट साइड में सारा लाइन आपका इक्वल है उसी तरीके से आपका राइट साइड में भी इक्वल हो चुका है। नेक्स्ट जो है हमारा कंट्रोल के साथ के, यानी ये है ओपन हाइपरलिंक विंडो। हाइपरलिंक यहाँ पे आप कोई भी लिंक को यहाँ पे अप्लाई करके डायरेक्ट उस लिंक पे जा सकते हो। जैसे यहाँ पे अगर फेसबुक यहाँ से टाइप कर लेता हूँ, फेसबुक का अगर आपको यहाँ पे लिंक पेस्ट करना है फेसबुक या फिर आपका अपना वेबसाइट हो तो आप यहाँ से उस वेबसाइट का यहाँ पे नाम डाल सकते हो। जैसे मैं यहाँ पे सिंपल में W W dot book dot com, फिलहाल मैं ये सिंपल वाला यहाँ से आपको बता रहा हूँ, ठीक है। इस तरीके से आपको यहाँ से टाइप कर लेना है, ठीक है। टाइप करने के बाद इसको आपको यहाँ से सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको प्रेस कर लेना है यहाँ से कंट्रोल के साथ के। जैसे ही कंट्रोल के साथ आप के प्रेस करोगे तो ये आपका यहाँ पे शो हो रहा है, ये आपका एड्रेस आ चुका है। यहाँ से सिंपली आपको यहाँ से ओके करना है। इसका कलर भी चेंज हो चुका है और अगर सर आप इस लिंक पे क्लिक करोगे तो ये आपका डायरेक्ट कनेक्ट कर देगा कहाँ से, फेसबुक से। तो इस तरीके से आप यहाँ पे कोई भी लिंक को लगा सकते हो, किसके द्वारा, हाइपर लिंक के द्वारा। नेक्स्ट है कंट्रोल एल यानी लेफ्ट अलाइन टेक्स्ट। हमारे सामने ये टेक्स्ट है, ये टेक्स्ट फिलहाल अभी हमारा कहाँ पे है, सेंटर पे है। अगर सर आपको ये टेक्स्ट को लेफ्ट में करना हो तो आपको यहाँ से प्रेस करना होगा कंट्रोल के साथ एल, तो ये आपका लेफ्ट साइड में चले गया है। वहीं सर आपको अगर इसी टेक्स्ट को अगर आपको राइट साइड में लाना हो तो आपको क्या करना होगा, कंट्रोल के साथ आर प्रेस करना होगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो कंट्रोल के साथ आर यहाँ से प्रेस करना, ये आपका राइट में चले गया। और सर आपको ये भी बता दिया गया है कि सेंटर में कैसे किया जाता है टेक्स्ट को, तो आपको क्या प्रेस करना होगा, कंट्रोल के साथ ई। तो आप यहाँ पे समझ गए होंगे कि टेक्स्ट को लेफ्ट राइट सेंटर पे करने का shortcut.
नेक्स्ट है आपका सर कंट्रोल एम यानी indent a paragraph from the left, यानी आपका ये इंडेंट जो होगा कहाँ से होगा, लेफ्ट से होगा। तो आप यहाँ से किसी भी पैराग्राफ पे क्लिक करते हैं, जैसे मैं यहाँ पे टेक्स्ट के आगे पे क्लिक करता हूँ, ठीक है, कंट्रोल के साथ एम प्रेस करता हूँ। जैसे ही कंट्रोल के साथ एम प्रेस करूँगा तो ये आप देख रहे हो चेंजेस आप ऑब्जर्व कर पा रहे हो, लेफ्ट साइड लेके जा रहा है, पूरा टेक्स्ट को लेके ही जा रहा है, कहाँ पे, लेफ्ट साइड में। नेक्स्ट है सर आपके सामने कंट्रोल के साथ एन यानी न्यू पेज। न्यू पेज अगर आपको लेना हो तो आपको सिंपली क्या प्रेस करना होगा, कंट्रोल के साथ एन। जैसे ही कंट्रोल के साथ एन प्रेस करोगे तो ये आप देख पा रहे हो ये आपका क्या हो चुका है, एक न्यू पेज आ चुका है, ठीक है। नेक्स्ट है सर आपका कंट्रोल के साथ ओ यानी ओपन करना। तो कंट्रोल के साथ ओ आपको प्रेस करोगे तो आपके सामने ये ओपन हो चुका है। यहाँ से आप सेव भी कर सकते हो, ओपन भी कर सकते हो, और ये आपका रिसेंट डॉक्यूमेंट है, यहाँ से भी आप चाहो तो ओपन कर सकते हो। नेक्स्ट है सर आपका कंट्रोल प्लस पी यानी प्रिंट करना। अगर आप इस पेज को प्रिंट आउट करना चाह रहे हो तो आपको सिंपली कंट्रोल के साथ पी प्रेस करना है। तो आपके सामने यहाँ पे प्रिंट का सेक्शन आ चुका है। इस प्रिंट सेक्शन में आप यहाँ से अपना प्रिंटर सेलेक्ट कर सकते हो, आप किस तरीके का पेज को यहाँ पे निकालना चाह रहे हो सारा चीज़ को यहाँ पे आपको एक सैंपल में भी दिखेगा। अब यहाँ से पेज का एडजस्टमेंट करके आप यहाँ से निकाल सकते हो। नेक्स्ट shortcut की है कंट्रोल प्लस क्यू यानी add space before paragraph. Paragraph में अगर आपको स्पेस की जरूरत होगी तो आप यहाँ से, जैसे इस पैराग्राफ को मैं सिलेक्ट करता हूँ, यहाँ से सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से प्रेस कर लेता हूँ कंट्रोल के साथ क्यू, तो आप यहाँ पे देख पा रहे हो ये आपका अभी काम नहीं कर रहा है। तो आपको यहाँ से क्या करना होगा, यहाँ से इसका अप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। ये आपका स्पेस आ चुका है। फिर से यहाँ से आपको प्रेस करना कंट्रोल प्लस क्यू, तो ये आपका ये स्पेस क्या हो रहा है, कम हो रहा है। नेक्स्ट है सर आपका कंट्रोल प्लस आर, इसको हमने ऑलरेडी देख लिया है। अब बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है सर हमारे सामने कंट्रोल प्लस एस यानी सेव करना। तो कंट्रोल प्लस एस जैसे ही आप प्रेस करोगे आपके सामने सेव एस का विंडो आ चुका है। यहाँ से आप अपना डॉक्यूमेंट को सेव कर सकते हो। नेक्स्ट है हमारा सर कंट्रोल प्लस टी यानी हैंगिंग इंडेंट। जैसे कि आप यहाँ पे पैराग्राफ को देख पा रहे हो, ये पैराग्राफ पे आप क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद जैसे ही सर आप कंट्रोल प्लस टी प्रेस करोगे तो ये आप यहाँ पे चेंज देखो। सबसे पहले चेंज क्या हो रहा है, ये सबसे ऊपर वाला जो लाइन रहेगा ये लाइन में आपका कोई चेंजेस नहीं होगा, बस एक लाइन में, ठीक है। बाकी सारा लाइन को ये क्या हो जाएगा, मूव कर देगा आपका राइट साइड में, ठीक है। तो हैंगिंग इंडेंट का आप इस तरीके से काम कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट है सर आपका कंट्रोल प्लस यू, टेक्स्ट को अंडरलाइन करना। टेक्स्ट को अंडरलाइन करना चाहते हो तो आप यहाँ से टेक्स्ट को पहले सिलेक्ट कर लो। सिलेक्ट करने के बाद आपको सिंपली प्रेस करना है कंट्रोल के साथ यू, तो आपका ये अंडरलाइन हो चुका है। नेक्स्ट shortcut की है सर हमारा कंट्रोल we. Control we को हमने जब कॉपी किया था तभी हमने कंट्रोल we को भी समझ लिया था।
आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है कंट्रोल प्लस डब्लू यानी क्लोज डॉक्यूमेंट। ये हमारा डॉक्यूमेंट है, इस डॉक्यूमेंट को अगर आपको क्लोज करना हो तो आपको सिंपली अपने कीबोर्ड पे प्रेस करना है कंट्रोल के साथ डब्लू। आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स आएगा, आप जो इस डॉक्यूमेंट पे काम कर रहे हो इस डॉक्यूमेंट को सेव करना चाह रहे हो, सेव करने के बाद ये क्या हो जाएगा, डॉक्यूमेंट क्लोज हो जाएगा, ठीक है। या फिर आप सेव नहीं करना चाहते हो तो डोंट सेव पे क्लिक करो या फिर आप कैंसिल पे क्लिक करो, ठीक है। तो सर बढ़ते हैं आगे और देखते हैं नेक्स्ट shortcut की जो कि काफ़ी इजी है, कंट्रोल प्लस एक्स यानी कट करना। जैसा कि आप ये दो लाइन को देख पा रहे हो, ये दो लाइन को मैंने सेलेक्ट कर लिया है। अब यहाँ से प्रेस करते हैं कंट्रोल प्लस एक्स। जैसे ही कंट्रोल प्लस एक्स प्रेस करेंगे तो ये आपका क्या हो चुका है, कट हो चुका है। आपको सर ध्यान देना है यहाँ पे डिलीट नहीं हुआ है, बस ये कट हुआ है। इसको अगर आपको वापस लाना हो आपको सिंपली कंट्रोल के साथ भी प्रेस करना होगा, तो ये आपका पैराग्राफ आ चुका है। सेकेंड लास्ट में आपका है कंट्रोल प्लस वाई यानी रीडू एन एक्शन और कंट्रोल प्लस जेड है अंडू एन एक्शन। ये दोनों को एक साथ समझते हैं। ये रेड वाला पैराग्राफ है हमारे सामने, इस पैराग्राफ को क्या करते हैं यहाँ से डिलीट करते हैं, यहाँ से बैक स्पेस दबाते हैं, ठीक है, यहाँ तक डिलीट हो चुका है। अगर आप इस पैराग्राफ को चाहते हैं फिर से वैसा ही आ जाए तो प्रेस करना होगा कंट्रोल प्लस जेड, तो ये आपका क्या हो जाएगा, अंडू का बैक हो जाएगा।
इसी तरह का इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मस्त रहें और व्यस्त रहें।